चिकन की ये रेसिपी बनाने के लिए चार tablespoon oil में मैंने 50 ग्राम बटर डाल दिया है। बटर मेल्ट होने के बाद मैंने यहाँ पे दो टमाटर और सात आठ garlic के जो पेस्ट बना के रखे थे वो डाल दिया है। टमाटर और garlic के पेस्ट को अच्छे से फ्राई कर लिया है। इस समय गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखना है और ऊपर से मैंने धनिया पत्ता भी डाल दिए हैं। इस रेसिपी में मैंने डेढ़ सौ ग्राम धनिया पत्ता यूज़ किया है। उसमें से थोड़ा सा मैं अभी डाल रही हूँ, बाकी के धनिया पत्ते मुझे बाद में काम आएंगे। अब इसके ऊपर से मैंने चिकन के पीसेस डाल दिए हैं। यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम चिकन मैंने लिया हुआ है। एक एक करके सारे पीसेस ऊपर से डाल दूँगी। अब इसमें मैंने one tablespoon salt, one and half tablespoon black pepper powder और वन टीस्पून Sugar ऐड किया है। Sugar ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते तो आप नहीं ऐड करेंगे। अब चिकन के साथ सारे Ingredients को मिला देंगे ऐसे।
और ऊपर से छः हरा मिर्चा मैंने डाल दिए हैं। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसको रोटी, चावल, पुलाव, पराठे के साथ भी ले सकते हैं। अब थोड़ी देर के लिए मैं इसको कवर कर रही हूँ। तीन से चार मिनट बाद मैंने कवर हटा दिया है और ऊपर से बचे हुए धनिया पत्ते डाल दिए हैं। ये रेसिपी में कोई झंझट नहीं है, इसमें कोई मसाले की ज़रूरत नहीं है। अचानक आपके घर में गेस्ट आ जाए, चिकन की कोई नई रेसिपी बना के आप उनको खिलाना चाहते हैं तो आप मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फिर से मैंने इसको कवर कर दिया है कुछ ही मिनटों के लिए। चार से पाँच मिनट बाद फिर से कवर हटा के मैं चेक कर रही हूँ कि चिकन अच्छे से पके हैं कि नहीं, और थोड़ा टाइम लगेगा। चिकन को थोड़ी देर और पकने देना है तो मैं फिर से इसको कवर कर रही हूँ। चार से पाँच मिनट बाद मैंने कवर हटा लिया है और देखिए चिकन कितने अच्छे से पक चुके हैं। मुझे ग्रेवी इतना ही चाहिए क्योंकि मैं इसको चावल के साथ ही परोसने वाली हूँ। फ्रेंड्स, अगर मेरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.